हाई फ्रेंड्स मैं उर्मिला आपका स्वागत है मेरे चैनल किचन कार्निवल में तो फ्रेंड्स आज हम बनाने जा रहे हैं ड्रम स्टिक की ग्रेवी इससे सहजन की फली भी कहा जाता है इसमें आयन और केल्शियम बहुत ही ज्यादा मातरम में होते हैं और कई बीमारियों से हमें छुटकारा देलाती है तो देखते हैं कैसे बनती है ग्रेवी शुरू करते हैं रेसिपी ड्रम स्टिक की ग्रेवी बनाने के लिए हमें ये सब इंग्रेडियन्स चाहिए ये एक कप टमेटो का प्यूरी ले लिया है मैंने मिक्सी में पीस के ये आदा लेमिन का जूस अज़ली ले लिया है अब खट्रा अपने हिसाब से ज्यादा कम रख सकते हैं एक टीस्पून बारिक शुगर ले लिया है ए फस्फॉत कप बेसन है आधी है जो बारिक धनिया कटा हुआ कर लाल मेट्च पॉडर 2 टीस्पून तूट वं टी स्पून हल्दी ले लिया है तू टी स्पून धनिया जीरा पाउडर इस अंबार पाउडर ले लिया है दो चमच नमक स्वादनुसार तेल ले लिया है दो बड़े चमच एडर्ण स्टिक्स को दो इंज या तीन इंज के टुकडों में काट के मैंने बॉल कर लि अब सबसे पहले पैन में हम बेशन को चलनी से चालने के ताकि लंप्स ना आ जाए अब हम इसे हलका सा रोस्ट कर लेंगे पांच मिर्ट के लिए ऐसे स्लो गैस पे रोस्ट करेंगे तब इसमें अच्छा सा स्मेल आएगा बेशन का यानी हो चुका है अब हम इसे निकाल लेते हैं अब वही प्ले पैन में हम तेल एड़ कर देंगे जीरा एड़ कर देंगे लाल मिर्च अलका सब बुन लेते हैं अब टमेटो का प्यूरी एड़ कर देंगे इसमें आप चाहे तो प्याज और लशुन का पेस्ट भी एड़ कर सकते हैं यह 5 मिनिट के बाद ये हम इसमें दनिया और हल्दी पाउडर एड़ कर देंगे लाल मिर्ज पाउडर यह दनिया जीरा का पाउडर भी आड़ कर देंगे इससे इसमें बहुत ही अच्छी खुश्पू आती है और नमक आड़ कर देंगे स्वादानुसार इस अंबाय पाउडर आड़ कर देंगे इसमें निम्बू का जूस और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे अब यह ग्रेवी को हम जब तक की टमाटर का कच्छा टेस्ट चलाना जाए और यह साइट्स छोड़ना दे तब तक इसे हमें जते हएं ten it is definitely friends यह मेरे ओंनल किचन कानिव पर जो सबस्क्राइब का लोगो है आप उसे सब्सक्राइब करिए और वाजयों मेरे जो ब्याल आइकन है उससे दबाइए अ दो अब और यह दू लाइन आईगी तो मेरे जो बीनाई रसीपी जẻ आपको उसके अपडेट मिलते रहेंगे और जैसे ही मैं नई रेसीपीज अपलोड करती हूँ आपको मैसेज आएगा तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए ये बिल्कुल फ्री है अब ये 5-10 मिनिट हो चुके है हमारा ग्रेवी पक चुका है अब इसमें बेसन एड कर देंगे और अच्छे से मिक्स कर देंगे ताकि लंप्स ना जाए अब जैसे ही बेसन एड किया है हमने इस ग्रेवी थोड़ा सकत हो गया है थोड़ा गाड़ा हो गया है अब आप इसे ऐसे ही रखना चाहते है तो ऐसे ही रखिए और अगर इसमें पानी एड करना चाहते हैं तो थोड़ा ग्रेवी जैसा हो जाएगा तो दीरे दीरे पानी एड करते जाए एक साथ मत एड कीजिए ग्रेवी का कंसिस्टनसी कैसा रखना है वो देख लेते हैं यह अब हम धनिया एड़ कर देंगे इसमें और यह ड्रम स्टीक के पीसी सेजन की फली को भी एड़ कर देते हैं और दीरे से मिक्स कर लेंगे वरना फली सब तूड जाएंगी यह हमारी ग्रेवी बनके रेडी हो च तब ते के लिए बैबाई